कि आँ भी मैं चुछ और चुर्ज कर दे थे जरी ताथ यूज करनी है जिंक था जिंक ग्रेंफ दे नाम ते ट्वर्ड अड़े प्रयोग शाल्द ने थे जरी फ्लिशर टुकड़े जिंक झान दे आधर है सभी कि नातों तिसी एना देख सकते हो कि चमक दार सता जरी है तो नजरा हाई है तो सी देख सकते हो कि के 한 दे कpowerा जान जरा आ तो दूसरी तर्शना इक किस तर्शना दाम mouse इंदा रांग इन्ड जे दाट यह अन्रदा है हुन असी पुछना चाहना मैं तो नू बच्यो के जिरे तजाब ने किसे तजाब दा नाम दा सकते हो तुसी जिरे तुसी पढ़े हो जहां किसे किर्या देविच उप्योग किते हो बिटा जिमें अपर एस किर्या देविच एक तजाब यूज बरता करन जा रहे हैं उन्दा नाम है हाइड्रोकलोरिक एसिड हाइड्रोकलोरिक एसिड दस हुतर है है एच सी अल इसी तरही कई होर तजाब साधिकोल प्रयोग्शान लविच मजूद हों देहन जिमें के सलिफ् आइड्रोकलोरिक एसिड ह2SO4 नाइट्रिक एसिड हैच एनो 3 इत जाब तो अडेकुल प्रयोग्शान लविच संगनी वस्ता विच संगने तजाब देतोरते मजूद हों देहां पर असी पर योग दे विच इस दा पतला हाइड्रोकलोरिक एसिड इस्तमाल करना है हूं तो संगना तजाब दा मतलब है कि जिस विच तजाब दी मतला ज्यादा होएगी और पानी दी मतला बहुत थोड़ी होएगी जदके पतला तजाब दा मतलब है जिस विच तजाब थोड़ी मतलब है और पानी ज्यादा मतला विच है और पानी ज्यादा मतला विच लिया गया है संगने तजाब fique अगे हो सकता है उन्यों वर्तनली बहुत ज़्यादा साफधनी कि जरूर्थ पहंदी है पर comment क्यों कर्थ दिविच्छ आम तोर थे हल्क के तजाब के बरतों ही यहां प्रियोगّ शाला दे विछों संगने तजाब्तों हलक़ा तजाब कीमे त्यार करना है इस दली अध्यापक साती त्यान देनगे कि इस तजाब नो त्यार करने हमेशा भीकर दे विछ पहला पाणी लेना है फिर उस विछ बूद बूद करके तजाब विलान देना है करके उल्टा भी किता जा सकता है नहीं जी कदे भी तजाब देविच पानी मिलां दी गल्ती ना किती जावे क्योंकि तजाब देविच पानी मिलाया जानता है एक ताप निकासी किर्या हुंदी है इनना ज्यादा ताप पैदा हुंदा है क्यों तजाब तो अड़े उपर पतला तजाब बना नमास ते हमेशा पहला पानी लेना है पानी विच बूंद बूंद करके तो से तजाब मिलाना है सो कर्या देख दे हैं कि ऐसी कर्या देविच जीङक दे कुझे टुकडिया नूँ फ्लास्क देविच पामांगे ऐसी उस देविच हल्का जनुक्त पतला हाईड्राख्लोरिक असीद मिला मांगे तक की हुंदा है एक कॉनीकल फ्लास्क लई है जिसान निजमैं के पहला दस चुक्त के या, इस दे अंदर अशी होना जिंक दे तुपडे ने जिएक ग्रैनवर्ल तो लबाँगे जी उस विच जिमैं के सब दस चुक्त के है भी ड्रोपपर दे नाज थोड़ा थोड़ा करके थे आप मिलां व यह जो किरिया शुरू हो चुक्की है हाँ जी बच्चे ओ तुस्य देख रहे होगे कि एस कॉनिकल फ्लास्ट देवेच होंता नू इस ने बुलबले बंदे नजर आ रहे हैं यह बुलबले किस चीदे हैं अपने द्यापक नू पुछो अते कुछ आप सोचन दी कोशिश करो के बुलबले किस चीदे बंदे हैं तब त्यारतियो जोदो किसे तल पतास देवेच गैस पैदा उन्दी है तो बुलबले बंदके उपर नू निकल दी है इस मेंज ए जडिये बुलबले ने एक इस गैस दे हन एस कीर्या देविच जिंक हाइड्रोकलोरिक तजाबना क्या करके जिंक कुलराइड प्लास हाइड्रोजन गैस पैदा करदा है ए हाइड्रोजन गैस जडिये है उपर नो निकल रही है झाल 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 सफेदी कराई जान दी है सफेदी सफेदी कराण वास्ते एक पदार्थ ले अनदा जानदा है जिन्नों आसी मार्कर वेच जाकर वेच आम तोड़ते कली दा शबद वर्त दे हां कली की हुंदी है कली आन बजय चुनना ही हुंदा है उसनों सी कैलिशियम अकसाइड कहने है साधी परियोग शाला दे वेच ये कैलिशियम अकसाइड दे नाम ते वर्त आ जानदा है सार अगर ये इसना मतलब भी नामजूद होवे परियोग शाला चुनना तसी बजयारों जड़ी आम कली आख खृद के इस परियोग ली वर्त सकते हैं बिल्कुल जी बिल्कुल तुस्य बजयार चौं कली जड़ी करने वाली है उसनों वर्त के वी ये किर्या कर सकते हो इस के दिविच की होगा के कैलिशियम अक्साइड में जो तुसी एक बीकर चलोगे वो दिविच तुसी पानी पाना है पानी पानना के कैलिशियम अक्साइड पानी वेचे कुल ना शुरू हो जएगा कुल के कैलिशियम हाइड्रोक्साइड बन जानता है बिलकुल इसी तरह ही जिमिशी कारन दे बिच कली करन लग गया कली दे बिच पाणी पांदे सीगे ओ कली को लगे त्यारो ज़न दीसी तर एक पड़ी गाल विच्छे रहेगी विच्छे देख देदे आं विज़े जो कारनू सफेदी यह कली करोंदे है लोग तब पहला तो अजी पानी जा हंदा है हाली हो बहुत सफेद रंक लेख लेंदा है की एभी क्रिया हंदी है बिलकुल जी जो दोसी कार्फ विच कली कर दें हैं तब पहले जो दो कली फेरी जान दी है उन्दा कोई चमक कोई रंक नजर नहीं आदा पर समा पैंदे नालाल उन्दे अंदर चमक आने शुरू हो जान दी है यह भी एक अरसाइनी किरिया है असी जान दे हां के साधे वाजू मंडल दे विच कार्बन डैकसे नादिक गैस है जदो एक कली नूप पानी चेको लेा जान दा है तो केल्सियम हाइड्रोकसाइड बन दी है जिसनों सी दिवारां ते फेर दे है पर वाजू मंडली विचली कार्बन डैकसे नाल वो केल्सियम हाइड्रोकसाइड किरिया करता रहन दा है किरिया करके वो किंदे चे बतल जान दा है केल्सियम कार्बोनेट वेच कैलिशियम कार्बोनेट सफेद रंग दा चमक दार पतार थना है इस करके साध्य कारादे वेच उस सफेदी नाल चमक आ जान दी है तुसी जान दी हो कि जो तो सफेदी कराई जान दी है कार जड़ा है जग मगा उड़ता है कि रोशनी जड़ी होंदे तो परवर्तितों के पूरे कार्बोनेट वेच फैल दी है तो इसी तरह कैलिशियम अक्साइड जड़ा है अन बुझा चुना जो तो पानी चे मिला जान दा है बुझा चुना वेच बतल जान दा है तो बाच चिंदे चो कार्बन डेक्साइड जे लंगाई जावे तो ये वापस केलिशियम कार्बोनेट वेच बतल जान दा है तो आसी इस किर्यानू करके देखांगे कि इंदे वेच हूर की चीज देखन वेच आं दी है मैं थे एक शबद बोलिया हूर की चीज देखन वेच आं दी है बच्चो तो सीवेच किर्यानू करना है और नाल नोट करना है कैसी इंदे च की देखे सबतर पहला स्पेचला दी मदद नाल आसी कैलिशियम अक्साइड नू एक खाली भी कर देवेच लवांगे होना सी अंदे विच पानी मिला वांगे हाँ जी गर्मे जी तुसे अनू हाथ लगा के देखो काफी गर्म होगी है जी असी देख्या कि एस नू जदो हाथ लगाया तो इंदा बीकर जड़ा है उस बीकर दापमान वदना शिरू हो गया एक ताप निकासी करेए इन देख करके इस बरतनता ताप जड़ा है वदना शिरू हो जड़ा है फैरस सेलफेत को गरं किता जलना है अते अब गटन के रहा हुंदी है शबद अबगटनतों की मतलब है अबगटन दा मतलब टूटना कोई एक पदार्थ जो एक तो जादा पदार्था विच टूट जानदा है तो इसनों अबगटन किरिया आखते हैं इस किरिया देवेच आसी देखांगे के फेरसलफेट तोटके किनना पदार्फा बदलदा है इस लिए सानू जो समगरी चाहिदी है सब्थो पहला परयोग शाला दे विचों फेरसलफेट हैप्टा हाइडेट नादा और सानिक पदार्फ जो सानू चाहिदा है हैप्टा हाइडेट दा मतलब कहा है इस विच हेप्टा दा मतलब सत इस योगिक देविच सत अनु पानी दे क्रिश्टली जाल दे रूबिच मजूद है इस दा पूरा फॉर्मुला FESO4.7H2O है इस दा रंग हरे रंग दा है जे में कैसी तण दुखान जा रहे हैं के Fero-Sulfate Hepto-Hydrate दे क्रिश्टल दा रंग हरे रंग हुदा है देखो बिद्यारतियो हरे रंग दे क्रिश्टल तो अनु नजर आ रहे हैं हुन ज़तों ऐसी एना क्रिस्चल्स दा अब गटन करना है तक की की परिवर्तन आनंगे वो अपां किर्याराईं देखना है इस किर्याराई हूर नुडिंदी समगरी है एक काचदी परखनली होल्डर, स्पैचुला, स्पिरिट लेंप अते इस विचो निकलन वारियां गैसा दा इस बाहा नू जानन लई सानू लिटमस पेपर देज जरूर्त पाएगे ता इस किर्याराई नू करन लई असी स्पिरिट लेंप नू जलावांगे परखनली वेच थोड़े जे फैरस सलफेड़ दे क्रिस्टल्स पाएजानगे इनना फैरस सलफेड़ दे क्रिस्टल्स नू इस लाट उत्ते गरम करना है आते देखांगे कि इस वेच की की परवर्त ना आ रहे हन साबधानी वर्ति जावे के परखनली दा मू विद्यार्तियां तो परे रख्या जावे ता बच्यों तुसी देखोगे के इस परखनली दे उपर पाणी ने भूंदा चारे पासे लग जान गिया मैं दसना चावांगा के ओ पाणी दे बूंदा हन जो इस वेच क्रिस्टली जाल मजूद सीगा जो तो शीन गरम कीता तो सब तो पहले इसने आपने पाणी दे अनवानों गवाया तो एदा रंग हरे तो परवर्तितों के सफेद हो जाएगा काफी ज़्यादा पानी देख सकते है अपना पानी दे बूंदा हन्दे पर्खनली दे वेचा आ जुकिया ने जड़ा फैरवर्तित देन्हाज्च जुड़े सी जिने सर कहई रही सी पानी सी एक कण्नूने दे मगर सत यनु पानी दे सी तो गर्मी देने माल ज़ी दो के Sulfate, Hepta Hydrate तो, Ferrous Sulfate बन गया, जिदा के रांग सेध है, होन जदो शिनू, होर heat करांगे, होर ज्यादा गरम करांगे, तो होर विगाटित होएगा, विगाटित होके, इस विचो, Sulfur Đioksid अते सलफ़र Tri Oxide वर गया गयां, कैसा निकल दिया हैं, अते पिछे फेरस अक्साइड नादा पदार्त बचदा है जिसनों असी आम तोरते देखिया हुए के फेरस अक्साइड जंगाल दे रूबिच सा डेकोल मजूद होंदा है जो उस विच पानी दिया बुंदा नल जान तो असी इस पर्खनल दे विच पानी बें मजूद है फेरस अक्साइड भी मजूद है असी देखांगे के अंत विच एक जंगाल दे रूबिच सानों नजर आएगा तो सबतों पहला सी एध पर्ख करिए के जिनिया गैसा निकल रही है ने नेचो किस सबादियाने जिना वास ते यसी लिटमस पेपर दी वर्तों करांगे एध पर्खनल दे मूं ते अगले इसे ते यसी लिटमस के पर राख headaches नीले रंग दीधमस फेपर मै वर्त रहा हाँ हलका हलका नीले तोहें लाज रंग वच पर वर्तित हो रहा है है जर पहले ही जान दे हां कि टिजाब होंदे हैं ज तेजाबी गयसा होंदे या संओ बधर ईक नेले रंग डा लाल विच्वृ जर्व सिल लें पटलने और ऑप दूंव देख सकते हें कि पहला जरा नीले रंग डार लें लिप मस पर लिआ उसने सलफर डायकसाइड ते सलफर ट्रायकसाइड नाल उसा रांग जड़ा परवर्तित हो चुक्या है हलके गुलाबी लार रंग देविच परवर्तित हो गया है जद के जो असली लिटर में पर नीला उन्दा रंग ऐसा बना होंदा है तस यह तो यह सिखते हैं कि इंदे ज यह सभी दियाने अब व्यूंट विच ले मजूद पानी देना मिल dat चल्फूर शलफूर्त proban के नाधे तराव पैदा कर sagt सो बाड़िज देना रलके उस वारिश नव के टजाभी वर्का बनासीन अंजरी वसित पदार्तित हैं पीछियां उसा यstar जड़ियान रांग वता ह गंड वरगी है जी जड़ा इंगेता निकल रही है कि You know the दें दी ज़ाओं षल्फर वरगी है। शटर नие ज़लदी। दें इन nesse घंद मनेता तरीका है। सब्सका्चित करने दो हुआंं जी बच्छीं रहनाहाँ जी आतीज़् है सब्सक्राइब कोशी करते हैं जिन देनाल नुक्सान भी हो सकता है ता उन्दी सुगंद लेंद एक तरीका है जड़ी गैस निकरी या नू बिलकुल देखोई मैंदा का रहे हैं ते जिमें साथ ने क्या सिगा बर्निंग सल्फर दी समेल है तो बिलकुल ओदनी समेल ही आ रही तरीका है एक ता गरम करन दा तरीके बार यासी दास चुक्यां पिजड़ा दा मुह है वह सारी द्यार्थियां तो थे खुद तो परे होना चाहिए ते नमपर दो थे सुगंद लेंदा तरीका हां जी बिलकुल जी तुसी देख्या के सुगंद किवें असी गैस नो अपने किर्या करन जा रहे हां जी स्विच सान नो लोड़िंदी समगरी जेव है लेड नाइट्रेट पर्खनली होल्डर स्पैचुला स्पिरिट लेंप अते फिर इस विच निकलन वाली गैसा अदा सब आचेक करन वास्ते रेड अते ब्लू लिटमस चाहिए दे हां इस किर्या न अते ब्लू लेड नाइटेट नू गरम करांगे अते नोट करांगे केस विचो केस तरनिया गैसा निकलन रहे हां पर्खनली नू खोल्डर नाल पकड़ो उस विच स्पैचुला दी मददनाल लेड नाइटेट दे क्रिस्टल्स पाउ इस विच भी इसी पर्खनली नू स्पिरिट लेम्प दूपर गरम करना है और बच्चेया तो इस पर्खनली ना मू परे रख्या जावे जो तो लेड नाइटेट नू स्पिरिट लेम्प दे गरम किता जाएगा यह भी कटी तो के लेड मोनोकसाइड नाइट्रोजन डायकसाइड आते ऑक्सिट गैस विच बदल जाएगा लेड मोनोकसाइड थो सबस्ता विच पर्खनली विच यह मजूद रहेगा जदके नाइट्रोजन डायकसाइड आते ऑक्सिट गैस सबस्ता विच विच पर्खनली चो बार निकल दिया जिवें के पिछली किर्या देविच तुसी सल्फर डाइकसाइड अच्छे सल्फर ट्राइकसाइड बर्गियां गैसना देखियां परोना दा कोई रंग नहीं सी इस किर्या दे विच ऑक्षिजन गैस जरी निकल रही है उसदा कोई रंग नहीं है पर जरी नाइट्रोजन डायक्साइड गैस निकलेगी उसदा रंग रेडिश ब्राउन हलका प्र नजर आव Сп्र्कवस इस ब्रॉल फिच अद्रा ब्राउन कलर दी ग्यास निकल दी नजर आ रहे है आदेखो बच्छों ब्राउन कलर दी गैस हंता इन निकल दी नजर आ रही है रैडिश ब्राउन लाल पूरा रंग उन्स गैस दा सो बाच चेक करना वास्ते ऐसी ultimately पर दीवर्तेयों करांगी, मैं पहला नीला लीटमस पिपर बदल के लाग राग वेच तदील BUY haw जुक्क्या है, उसकता मतलब क्ये जरी गैस निकल है ये तेजाबी सबादी है पर जिमें देगे लाल लिटमस फेपर रखदा है तो इस देर आंगे विच कोई परवर्तन नी आया तो इस तो सिद्ध हो जानदा है कि इंदे जो जड़ी गैस निकल रही है नाइट्रोजन डायकसाइड गैस वो तेजाबी सबादी है एक गैस भी वाईयो मेडल चे जाके पानी नल किरे करके नाइट्रिक एसिड नादे अमल दी रचना कर दी है उन पिछे जो पदार से बचया वो लेड मोनोकसाइड दा है तब द्यारतियो एव एक विगटन किरे है कि लेड नाइट्रिक लेड अकसाइड वेच बदल गया आते नाइट्रोजन डायकसाइड आते अकसिड वर गया गैसा है तो पैदा हुई है पानी हाइड्रोजन ते अकसिजन ता जोड़के बनेया है जे उस चो बिजली लंगा आँगे अपां तो तोसी की उमीद रख दे की होएगा सर जो शुद्ध पानी होंदा है उन्दी विच वजली लंगा आंते कुछ भी नहीं होएगा क्योंकि वजली दा कुछ अलक है उसनों चालक बना नवास थे सानों दे विच कुछ ना कुछ कोई साल्ट जा कोई एसिड जा कोई बेस मिलाना पैंदा है जिस कारके उसे उचों बिजली तारा लंग दी है ते ओ पानी आवदे अनों आइना विच ठोट जानदा है चलो करके दखाऊ में जी जरूर कर रहेंगे जी यह तुसी पानी नाल पार रहे हूं इस कंटेंडर हों जी असी पानी नाल इलेक्टोर्स में पूरा डबो देना है होना सी जदो इस विचों बिजलाई करंट लंग आवांगे तासी देखांगे के इस विच पानी दा पकटन शिरू हो जानता है अते एक लेक्टोर ते हाइडोजन गैस बनेगी और दूसरे लेक्टोर ते ऑक्षण गैस बनेगी चलो देखिए कितना बांदी है जी आसी एस बैटरी देख़ें हां के इंदे दो टर्मिनाल ने एक पौजटीव एक नेगीटिव आसी एक चरन पौजटीव टरूर जोड़। में आएडोड कहन धे हां आता है नेगीटिव टर्मिनल लोग फोर खोर 香ंडि लेक्टोर माद गह, जोड़ देता यानिकि के छ 두कर देख Из लाल रंग दे जड़ा poignHE हूंदा है पॉसटिव टेर्मिनल ही हूंदा BATERY Corn किमेंशन लेली गई है काले रंगा जिड़ा पॉंइंट हर से था है उग पो这么 भीड पोंट हो नेगेटिति टेर्मिनल रम अफ तरुले याजनी कि आवाला पॉंट की हो गया किफोड केफोड़ हो गया ये गैस दे बूलबले कुछ कुछ नजर आ रहे हैं जी कि तुसी इसनों दस वोल्ट ते कर देंगे बहुत काट बन रहे है क्योंकि पाने जड़ा है तर इदी कन्डेक्टिविटी बदा आन लई असी तुसी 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 पाणी नीचे आएगा पूरी ना परते फेर कि वे इंदेच चर सब्सक्राइब नीचे की उपर आएगी पानी नीचे नो डिस्प्लेस होएगा और असी देखांगे कि गैस दा जड़ा आइतन है वो कथोड ते अनोड ना लो दुगना होएगा क्योंकि हाइड्रोजन गैस आउक्सन दे मकाबले बहुत ज़्यादा बनात्राच दुग नहीं होंदी है तो असी देख कि थोड़ वाली ट्यूब दूपर एर बबल जड़ा है गैस दा बबल बनना शुरू हो गया है पानी नीचे डिस्प्लेस हो रहा है और गैस उपर नो राइस कर रही है तो दूसरे पासे अनोड़ा ले पासे हजे थोड़ा बबल बनेया है लागपा गोस्तों अद्दाई बबल बनेया है इट मींज के ऑक्षन जड़िये हाइडोजन दे कंपेटिवली जाओं दी तोलना विच अधी मात्रा विच बन दी है दूरा विस्तापन विच असी दो अलग लग तरह दे साल्ट लमांगे उन्हा दोवा नो मिलांते उह आप दे आइना दी अदला बदली क गरणगे पैले दा तान् आइन दूसरे दे रिन आइन दे नाल जोड़ जेगा और पैले दा रिन आइन दूसरेते तान नाल जोड़ जेगा तल इस तरह एक दूझे दे आइना दी अधला बदली नो दूरा विस्तापन के रह कहते है इसलाई सानू जो लुडिंदी समगरी चाहिदी है सोडियम सलफेट अरसाइनिक परदाथ अते बेरियम कोलराइड जो के साड़े परयोग शालला वेच असानी नाल अपलब दहान इसाड़े कोल साल्ड दे रूब दे रूब दे मजूद हान असी इना दे कोल त्यार करने हान जे में एक ऐसी पहला सेख चुके हाँ के इना दे कोल त्यार करने मस्ते सानू बीकर दी जरूरत है स्पेचुला दी जरूरत है और एक स्टिरर दी जरूरत है असी एक बीकर दे बिच सोडियम सलफेट दे पौडरनु मिलाके उसदा कोल थियार करांगे, पाने मिच कोल थियार हो जाएगा, जी मैं के तुछी देख रहे हो, सोडियम सलफेड दा कोल बनके त्यार है, होन साननू बेरियम कोल थियार कोल थियार जरूरत है, होन सी दूसरे बीकर दे विच, बेरियम कोल राइड दे, साल्ट नू मिला मांगे, स्टिरर दी मदद नाल, असी इसनों कोलना शुरू किता, असी देख्या के, दोमें पदार्त पानी वेच, कोलन शील हन, अत्योंना ने अपना कोल थियार कर लिया, होन असी ड्रोपर दी मदद नाल, एक कोल दियां कुछ बुंदा, दूसरे कोल विच, पामागे, असी बेरियम कोल राइड दे कोल दियां कुछ बुंदा, सोडियम सलफेड दे कोल विच, पा रहे हैं, तब दे अर्थियों त्याना देखना, बड़े त्याना देखो, तक की तो उन्हों नजर आ रहे है, सफेद सफेद फ्यूम्स, तुए वर्गे बदल जेंदे चे, नजर आ रहे हैं, ए ज़री सफेद फ्यूम्स, जा तुए वर्गे बदल नजर आ रहे हैं, ए दूरा विस्थापन किरिया दे शिटे बजों, बेरियम सलफेट नादा पदार्थ बन देया है, ए बेरियम सलफेट पदार्थ, पानी विचे काटे को लनशीन होन करके, ये अवखेप बनके, नीचे बैठ जाएगा, कुछ समय नूँ पयार हैं दिये, ता आसी बेरियम सलफेट दे, अवखेप इस को लड़े तालते देखांगे, ता इस तरह इस किरिया दे विच, दूरा विस्थापन किरिया दे दरान, इना दे आइना दी अदला बदरी होगी, असी लेकर चले सी सोडियम सलफेट दे बेरियम कोलाइड, जिमें कैसी पहला दस्या है कि एक आइन दा, एक योगिक दा तान आइन, दूसरे दे रिन आइना जुड़ेगा, ते पहले दा रिन आइन, दूसरे दे तान आइना जुड़ेगा, दूरा विस्थापन किरिया करदा है, बेरियम सलफेट दे कन, नीचे बेहर दे नजर आ रहे हैं, आते जो कोल विच आइन बचनगे, सोडियम अते कुलरीन, ओ एनने सील दा कोल बचेगा, ता एस किरिया दे वे चसी देख दे हैं, कि दूरा विस्थापन किरिया की हुंदी है, तनवाजी,